तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number seven coordinate geometry की Exercise 7.1 का क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन थ्री दिया है, determine if the points one comma five, two comma three and minus two comma minus eleven are collinear points. मतलब हमें क्या प्रूव करके दिखाना है या पता करना है कि क्या ये तीनों जो पॉइंट्स हमें दे रखे हैं ये कोलिनियर हैं या नहीं। तो कोलिनियर पॉइंट्स कैसे होते हैं? कोलिनियर पॉइंट्स वो होते हैं जो कि एक ही लाइन के ऊपर आ रहे हों। अगर तीन या तीन से ज्यादा पॉइंट एक ही लाइन के ऊपर आते हैं तो हम कह देते हैं कि वो कैसे पॉइंट्स हैं, कोलिनियर पॉइंट्स। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक पॉइंट दे रखा है आपको ए पॉइंट, एक दूसरा पॉइंट दे रखा है बी पॉइंट और एक तीसरा पॉइंट दे रखा है सी पॉइंट। ये तीनों के तीनों अगर एक ही लाइन पर लाई करते हैं तो हम कह देते हैं कि ये तीनों कैसे पॉइंट्स हैं, कोलिनियर पॉइंट्स। इनके कोऑर्डिनेट भी हमें दे रखे हैं, जैसे ए के कोऑर्डिनेट हम मान लेते हैं वन कॉमा फाइव, बी के कोऑर्डिनेट मान लेते हैं टू कॉमा थ्री और सी के क्या ले लेते हैं minus two comma minus eleven. तो कोलिनियर पॉइंट्स की कंडीशन क्या होती है? अगर आपने एग्जांपल्स करे हैं तो वहां पर मैंने ये चीज आपको बताई भी थी कि अगर मान लीजिए किन्हीं भी दो साइड्स का सम तीसरी साइड से आता है बड़ा, तो हमेशा वो क्या होता है, वो होता है एक ट्रायंगल। देखो यहाँ पर मैंने ये चीज आपको फर्स्ट वाले एग्जांपल में बताई थी कि अगर दो साइड्स का सम तीसरी साइड से बड़ा आता है, कोई सी भी दो साइड ले सकते हैं, sum of any two sides is always greater than the third side, तो वहां पर क्या बनता है वो ट्रायंगल। और ट्रायंगल कभी कोलिनियर पॉइंट से तो बन नहीं सकता, उसके लिए तीनों के तीनों पॉइंट्स जो हैं वो अलग अलग होने चाहिए, इनको आप एक ही लाइन पर नहीं ले सकते। लेकिन अगर आप देखोगे जो मैंने आपको एग्जाम्पल कराया था, एग्जाम्पल नंबर एग्जाम्पल नंबर कराया था मैंने थ्री वाला, तो एग्जाम्पल थ्री के अंदर हमने क्या चीज प्रूव करी थी कि तीन लड़कियां थी और वो तीनों की तीनों लड़कियां जो थी वो एक ही लाइन में बैठी हुई हैं, आशिमा, भारती और कैमिला। इसलिए मैं कहता हूं एग्जाम्पल बहुत जरूरी है। तो अगर हम क्या चीज प्रूव कर देते हैं कि ए बी और बी सी का सम, मतलब यहां से लेकर यहां तक ए बी और यहां से यहां तक बी सी, अगर ए बी और बी सी किसके इक्वल आ जाए ए सी, तो हम क्या कह सकते हैं कि ए बी सी कैसे पॉइंट्स हैं, कोलिनियर पॉइंट्स हैं। तो मेन चीज हमें क्या करनी पड़ेगी, ए बी वाला डिस्टेंस निकालना पड़ेगा, बी सी वाला डिस्टेंस। अगर वो आ जाता है ए सी के इक्वल तो, तो हम कह सकते हैं कि वो कैसे पॉइंट्स हैं, कोलिनियर पॉइंट्स। और अगर इक्वल नहीं आता है तो हम कहेंगे कि वो कोलिनियर पॉइंट्स नहीं है। ठीक है, फिर वो क्या बना रहे होंगे, वो या तो कोई ट्राइंगल बना रहे होंगे या फिर वो एक लाइन पर होंगे ही नहीं। ट्राइंगल भी जरूरी नहीं है कि वो बने। तो हम यहाँ पर क्या काम करते हैं, सबसे पहले हम निकालते हैं ए वाला और बी वाले पॉइंट से ए बी वाला डिस्टेंस, फिर बी सी वाला, फिर ए सी वाला, फिर हम उनके अंदर रिलेशन चेक करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अब पहले हम लिख देते हैं कि जो हमारे पास पॉइंट्स है वो हमने क्या क्या माने हैं। तो let the given points आर वो गिवन पॉइंट्स हमने क्या क्या मान लिए? पहला पॉइंट हमने ए मान लिया जो कि कितना है वन कॉमा फाइव, फिर उसके बाद बी पॉइंट है उसको मान लिया हमने टू कॉमा थ्री, और फिर उसके बाद सी पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट्स क्या मान लिए minus two comma minus eleven. अब हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं डिस्टेंस फॉर्मूला। तो आपने डिस्टेंस फॉर्मूला पढ़ा ही है पिछले वाले एग्जाम्पल्स में, अब वीडियो में जितने भी आपने क्वेश्चंस करे हैं उन सब में हमने डिस्टेंस फॉर्मूला खूब अच्छे से पढ़ा हुआ है। तो बाय यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला, और वो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, under root x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ठीक है, तो पहले हम निकाल रहे हैं कौन सा वाला, पहले हम निकाल रहे हैं ए बी वाला डिस्टेंस। तो पहले ए बी वाले डिस्टेंस पर आप ध्यान दोगे, तो जब ए बी वाला डिस्टेंस लेंगे तो ए और बी के ही जो कोऑर्डिनेट्स हैं वही हमारे लिए क्या हो जाएंगे, ए के हो जाएंगे एक्स वन वाई वन और बी के क्या हो जाएंगे एक्स टू वाई टू। अब इनकी वैल्यूज को पुट करना शुरू करो। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, x two minus x one में एक्स टू की जगह पर क्या रख देते हैं टू, और एक्स वन की जगह पर क्या रख देते हैं वन, और इसका क्या कर देंगे स्क्वायर। फिर वाई टू की जगह पर कितना रख देंगे थ्री, और वाई वन की जगह पर कितना रख देंगे फाइव, इसका स्क्वायर। तो ए बी इक्वल टू कितना आ जाएगा, टू में से वन गया तो कितना बचा वन, तो वन का स्क्वायर। उसके बाद थ्री में से फाइव गया तो कितना बचा माइनस का टू और इसका स्क्वायर। तो ए बी इक्वल टू कितना आया, ए बी इक्वल टू आया अंडर रूट वन का स्क्वायर करेंगे तो वन, और माइनस टू का स्क्वायर करते हैं तो कितना आ जाता है फोर, माइनस माइनस प्लस होते हैं टू टू जा फोर होता है। तो इसका मतलब ए बी वाली जो है हमारे पास साइड या लेंथ वो कितनी है रूट फाइव यूनिट्स। अब जैसे हमने ए बी निकाली है ऐसे ही अब हम क्या निकालेंगे बी से लेकर सी तक। तो बी सी वाले इनको अब की बार क्या मानोगे एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू। ठीक है, देखो तो यहां पर अब हम ले रहे हैं, इसको मान लेते हैं बी वाले को एक्स वन, इसको वाई वन, सी वाले को मान लेते हैं एक्स टू, इसको मान लेते हैं वाई टू। और अब आपको निकालना है बी सी वाला डिस्टेंस। तो बी सी इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट एक्स टू की जगह पर कितना रखेंगे माइनस टू, फिर माइनस ये जो फॉर्मूले वाला है, फिर एक्स वन की जगह पर क्या रखेंगे टू और इसका स्क्वायर प्लस फिर वाई टू की जगह पर क्या रखेंगे, वाई टू की जगह आएगा माइनस का इलेवन। ठीक है, फिर ये वाला जो माइनस है ये लिख दिया, फिर उसके बाद वाई वन की जगह पर कितना आएगा थ्री और इसका स्क्वायर। अब आगे सॉल्व करते हैं तो माइनस माइनस प्लस होते हैं तो माइनस टू और माइनस टू कितना हो जाएगा फोर, साइन माइनस का ही रहेगा उसका स्क्वायर। फिर माइनस इलेवन और minus three, minus minus plus होते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का फोर्टीन और उसका स्क्वायर। यहां तक समझ गए। अब बात आती है कि माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, माइनस माइनस प्लस होते हैं और फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन। ऐसे ही माइनस माइनस प्लस होते हैं और फोर्टीन का स्क्वायर कितना होता है वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। इन दोनों को प्लस कर लेते हैं तो प्लस करके कितना आता है सिक्स और सिक्स ट्वेल्व का टू कैरी वन, नाइन और वन टेन, टेन और वन इलेवन का वन, फिर कैरी वन बचा, वन और वन कितना हो गया टू, तो ये आ गया टू हंड्रेड ट्वेल्व। इसमें से किसी के पेयर बन के बाहर निकल सकता है तो बाहर निकाल लेते हैं, जो जो भी चीज बाहर आ सकती है। तो टू हंड्रेड ट्वेल्व के कर लेते हैं अब क्या फैक्टर। तो टू हंड्रेड ट्वेल्व के जब आप फैक्टर करोगे तो सबसे पहले ये टू के टेबल में आ सकता है, टू वन जा टू, ना जाने की जीरो, और फिर टू सिक्स जा ट्वेल्व। फिर टू से करते हैं इसको तो टू फाइव जा टेन एंड टू थ्री जा सिक्स, और फिर फिफ्टी थ्री तो प्राइम नंबर है वो अपने में ही आता है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट के अंदर two into two into fifty three, यहाँ पर टू के पेयर बन गए, तो बी सी इक्वल टू कितना आ गया, two under root fifty three. ठीक है, ये हो गई कौन सी वाली लेंथ, ये बी सी आ गई। और अब हमें कौन सी निकालनी है, अब हमें निकालनी है पूरी ये वाली लेंथ जिसका नाम क्या है ए सी। और ए सी के लिए ए वाले जो पॉइंट्स हैं उनको मान लेते हैं एक्स वन वाई वन, और जो सी वाले हैं उनको क्या मान लेते हैं एक्स टू वाई टू। तो बस आपको यहाँ पर बी वाले को मिटाकर और यहाँ पर ए वाले को मैं लिखकर बता रहा हूं कि ए जो है उसको क्या मान लेते हैं, इसको ले लेते हैं एक्स वन, इसको ले लेते हैं वाई वन। ठीक है, तो अब देखिए अब आगे, अब हम निकाल रहे हैं ए सी। तो अंडर रूट के अंदर फॉर्मूला तो यही लगेगा, यही जो यहाँ पर था। तो एक्स टू की जगह पर कितना रखेंगे, माइनस का टू, फिर माइनस ये फॉर्मूले वाला। एक्स वन की जगह पर कितना रखेंगे, एक्स वन की जगह पर आ गया वन और उसका स्क्वायर प्लस, फिर वाई टू की जगह पर कितना रखेंगे, माइनस का इलेवन, माइनस इलेवन माइनस, फिर वाई वन की जगह पर कितना आएगा, वाई वन की जगह पर आ जाएगा फाइव और फिर इसका होल स्क्वायर। तो ए सी इक्वल टू कितना आया, माइनस टू और माइनस वन कितने हो जाएंगे, माइनस माइनस प्लस होते हैं, थ्री आ जाएगा, साइन माइनस का ही रहता है। ऐसे ही माइनस इलेवन और माइनस फाइव कितना हो जाएगा, आ, माइनस का सिक्सटीन और फिर इसका स्क्वायर। तो ए सी इक्वल टू कितना आया, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा नाइन, थ्री थ्री या नाइन होते हैं, सिक्सटीन का स्क्वायर होता है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। इन दोनों को प्लस कर लेते हैं तो टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स में नाइन प्लस करेंगे तो ये आएगा टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव। ठीक है, इसमें देखते हैं किसी के पेयर बन सकते हैं तो बाहर निकाल लो, वरना इसको ऐसे ही छोड़ दो। तो टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव के पेयर देखता हूं बनाकर। टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव के जो हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, कितना बचा, बचा वन, और वन और फाइव फिफ्टीन हो गए, फिर फाइव थ्री जा फिफ्टीन और ये आया फिफ्टी थ्री और फिर वन। पेयर तो बन नहीं सकते किसी के भी, एक फाइव आ रहा है एक फिफ्टी थ्री, जब तक जोड़ा नहीं बनेगा बाहर ये निकल नहीं सकता। तो इसका मतलब ये टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव ऐसे ही रहेगा। यहाँ पर टू रूट फिफ्टी थ्री आ गया और यहाँ पर रूट फाइव आ गया। तो अब आप यहाँ से क्या चीज कह सकते हो कि जो इरेशनल नंबर है ये तभी प्लस हो सकते हैं जब इनका रूट सेम हो, और इनका तीनों का ही रूट अलग अलग आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि ए बी और बी सी का सम Since A B plus B C जो है वो नॉट इक्वल आएगा किसके, ए सी के, क्योंकि ए बी की वैल्यू कितनी है रूट फाइव और बी सी की वैल्यू कितनी है two under root fifty three, और इसको हम प्लस कर नहीं सकते क्योंकि इसका रूट अलग है, इसका रूट अलग है। जब तक रूट सेम नहीं होते हैं तब तक ये प्लस नहीं हो सकते। और यहाँ पर कितना है 265, ये 265 में से भी किसी के पेयर नहीं बने तो ये भी बाहर नहीं निकल सकता। तो जब ये दोनों के दोनों पॉइंट्स, दोनों जो डिस्टेंस है, इनका सम ए सी के इक्वल नहीं आया, means A B plus B C is not equal to A C, तो इसका मतलब ये कोलिनियर पॉइंट तो है ही नहीं, क्योंकि मैंने अभी आपको क्या बताया था कि अगर A B plus B C equal to A C, मतलब दो साइड्स का सम अगर तीसरी वाली साइड के इक्वल बैठ जाता है तभी हम कह सकते हैं कि वो कैसे पॉइंट्स हैं, कोलिनियर पॉइंट्स। अगर ये इक्वल आ जाते, A B plus B C equal to A C आ जाता तभी तो कह पाते। तो अब आप लास्ट में लिख दोगे कि hence the given points, the given points are not collinear. ठीक है, कोलिनियर पॉइंट्स याद रखना, कोलिनियर पॉइंट्स ऐसे पॉइंट होते हैं जो तीन या तीन से ज्यादा पॉइंट अगर एक ही लाइन पर लाए कर रहे हैं तो उनको हम कोलिनियर पॉइंट्स कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका example number, sorry question number 3। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर 4। अगर इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना। और बाकी अब हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।